हेलो एवरीवन, आज की रेसिपी है काजू नमकीन। ये नमकीन झटपट बन जाता है, खाने में बहुत लाजवाब होता है। कई तरह से आप इसे खाते हैं, खीर में डाल के, सेवई में डाल के। एक बार काजू का नमकीन बनाकर खाइए, उम्मीद है कि बहुत पसंद आएगा। बहुत सिंपल तरीके से कम सामान में ये नमकीन बन के तैयार होता है। हर उम्र के लोगों को ये नमकीन आप दे सकते हैं। रोज़ रोज़ फ्राई करने का झंझट नहीं। एक दिन इसको बना लीजिए, महीनों तक एयर टाइट डिब्बे में स्टोर करके रखिए। जब मन करे बड़ों को खिलाइए, बच्चों को खिलाइए, खुद खाइए। तो ये नमकीन काजू कैसे बनेगा, आइए देखते हैं। वीडियो को शुरू करते हैं। इनको बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो इसको बनाने के लिए गैस पर एक पैन गरम होने के लिए रख दिए हैं। पैन गरम हो गया। अब इसमें एक बड़ा चम्मच घी डाल देंगे। कोशिश करिए कि आप देसी घी डालिए, देसी घी भी ताकतवर होता है और काजू भी। देसी घी में फ्राई करेंगे तो और टेस्टी हेल्दी काजू बन जाता है। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो कर दिए हैं। आधा काजू को डाल देते हैं। ज़्यादा घी में इसे हम फ्राई कर रहे हैं। अभी ज़्यादा घी में फ्राई करके दिखा रहे हैं, थोड़ी देर में कम घी वाला भी काजू फ्राई करके आपको दिखाएंगे। इस तरह से बराबर चलाते हुए काजू को आप मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई कर लीजिए। इस स्टेज पे काजू को चलाना नहीं छोड़िएगा, नहीं तो ये कहीं जल जाएगा, कहीं कच्चा रह जाएगा और क्रंची करारा टेस्टी काजू फ्राई होके नहीं तैयार होगा। देखिए इस तरह से हम बराबर चला रहे हैं। अभी कुछ ही देर हुआ है इसको फ्राई करते हुए, हल्का हल्का कलर चेंज हो रहा है। थोड़ी देर इसे हम और फ्राई करेंगे, जिससे कि ये खाने में भी बहुत क्रंची होता है और देखने में भी गुलाबी कलर का बहुत प्यारा लगता है। बहुत मेहनत समय नहीं लेता है, बस गैस के फ्लेम का ध्यान देना है और इतना ध्यान देना है कि इसको बराबर चलाते रहेंगे। तो इस तरह से आप बच्चों को टेस्टी नमकीन बना के दे देंगे तो काजू को मांग मांग कर खाएंगे और बड़े भी बहुत शौक से खाएंगे। जो इस तरह से सिंपल काजू नहीं खाना पसंद करता उसे नमकीन बना के दे देंगे तो वो कहेगा कि एक मुट्ठी और दे दीजिए। तो देखिए एक बैच का ज़्यादा घी वाला हम काजू फ्राई करके आपको दिखा दे रहे हैं, बराबर ही चला रहे हैं, इसको बिल्कुल नहीं छोड़ना है। अब ये गुलाबी कलर का हो गया है, इसको हम निकाल लेते हैं। ये डार्क गुलाबी कलर का है। स्टेनर में निकाल लेंगे तो जो इसमें एक्स्ट्रा घी होगा वो पैन में ही चला जाएगा। ज़्यादा घी वाला देखिए काजू फ्राई हो गया है, इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। अब कम घी वाला हम काजू फ्राई करेंगे।
जिस घी में हम काजू को फ्राई किए थे, थोड़ा सा घी उस पैन में बचा हुआ है। देखिए, दो चम्मच के बराबर इसमें घी है। गैस का फ्लेम मीडियम रखे हैं। जो आधा काजू बचा हुआ था उसे भी डाल देंगे और इसको भी बराबर चलाते हुए फ्राई करेंगे। तो ज़्यादा घी वाला आप काजू फ्राई करके खाना चाहेंगे कि कम घी वाला रोस्टेड करके खाना चाहेंगे, किस तरह से आप काजू का नमकीन बनाना चाहेंगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, वो आपकी मर्ज़ी के ऊपर है। हम दोनों तरह से फ्राई करके दिखा दे रहे हैं, लेकिन ज़्यादा घी वाला और कम घी वाला दोनों तरह का क्रंची करारा काजू फ्राई होकर तैयार होता है, दोनों ही लाजवाब होता है। बस वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि ज़्यादा घी में खाना चाहेंगे कि कम घी में। देखिए दूसरे बैच का भी कम घी में काजू फ्राई हो गया है, ये भी गुलाबी कलर का हो गया है, हल्का सुनहरा लग रहा है। इसे भी निकाल लेते हैं, इससे ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, बस हल्का ही फ्राई करना रहता है। इस तरह से छन्नी को हिला दिए, जो इसमें एक्स्ट्रा ऑयल होता है निकल जाता है, क्योंकि कम घी वाला ये फ्राई किया हुआ है। तो इस तरह से दोनों बैच का दोनों तरह के काजू फ्राई होके रेडी हो गए हैं। अब इनको नमकीन बनाने के लिए चौथाई चम्मच नमक डाल देंगे। बहुत ज़्यादा काजू नमकीन को नहीं सूखता है। काला नमक चौथाई चम्मच डालेंगे। आप काला नमक डालना चाहें तो डाल दीजिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। चाट मसाला पाउडर आधा चम्मच डालेंगे। काली मिर्च पाउडर ये कूटी हुई है, इसे ज़रूर डालिएगा, इसे स्किप नहीं करिएगा। आधा चम्मच डालेंगे। आप चाहें तो काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं, हम दरदरा सा कूट के डाले हैं। बहुत चीज़ों की ज़रूरत नहीं हुई। देखिए झटपट ये नमकीन बनने लगा। सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे, चाहे तो चम्मच से मिक्स कर लीजिए या इस तरह से बाउल को हिला के। तो ये काजू नमकीन बनके तैयार हो गया है। झटपट बना के आप रख सकते हैं। किसी खास मौके पे भी इस नमकीन को बना के आप सर्व कर सकते हैं। अब इसको स्टोर कैसे करना है ये भी हम बता देते हैं। कोई आप साफ डिब्बा ले लीजिए, ये प्लास्टिक का या शीशे का, मेरे पास शीशे का डिब्बा था ये बोजाम, तो इसमें हम रख दिए। अच्छे से इसे पोंछ के सुखा लीजिए। धोने के बाद जब अच्छे से सूख जाए तभी इसमें काजू को रखिए और ढक्कन को टाइट बंद करिए। इसमें कोई हवा नहीं पास होगा। तो जितने दिन तक आप रखेंगे आपका काजू सॉफ्ट नहीं होगा, क्रंची ही बरकरार रहेगा। इस तरह से टेस्टी काजू नमकीन एक बार आप भी बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक शेयर कमेंट करिए। Thank you watching for this video.